नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका 31 दिसंबर के डेटा एनालिसिस की वीडियो में। और डेटा को पढ़ने की कोशिश करेंगे 3 जनवरी 2022 के लिए। तो ये डेटा का डिकोडिंग करने में के बाद हम एक लेवल निकालेंगे, कंक्लूजन पे पहुंचेंगे, डेटा तेज़ी का है कि मंदी का, फिर उस लेवल के बेस पे इस डेटा को प्ले करना है या नहीं प्ले करना है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है, वो सबको पता होनी चाहिए। जैसे कल के डेटा एनालिसिस की वीडियो में मैंने आपको एक लेवल दिया था 250 को क्रॉस करता है तो एज़ पर डेटा जो कि तेज़ी का है आपको तेज़ी खेलनी है। और आप आज के सामने आपके सामने 250 के ऊपर निकलते ही NIFTY ने जो है 400 का स्तर छुआ। तो सेम उसी टाइप से रीडिंग आज करेंगे दोस्तों। पर बाई और सेल करने से पहले आप किसी फाइनेंशियल एडवाइज़र जो कि सेबी रजिस्टर्ड हो उससे सलाह ज़रूर ले लें, क्योंकि मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूँ और ये जो वीडियो बना रहा हूँ एजुकेशन के पर्पज़ से बना रहा हूँ। आइए शुरू करते हैं। क्लाइंट के जो आज इन्वॉल्वमेंट रहा है वो थोड़ा सा कॉल राइट करके गए हैं, पुट बाई करके गए हैं, बेरिश रहा है। स्टॉक फ्यूचर हल्के से बाई किए हैं, तो ज़्यादा वॉल्यूम कुछ है नहीं। पुट साइड की बाई का वॉल्यूम ज़्यादा थोड़ा ठीक है। FIs की बात करें तो स्टॉक फ्यूचर कंटिन्यूअली बाई कर रहे हैं, जो कि दिखा रहा है कि मार्केट में और भी तेज़ी बाकी है। इंडेक्स फ्यूचर भी बाई करके गए हैं, बहुत बढ़िया पुट निकाल रहे हैं, कॉल हल्की फुल्की निकाल के गए हैं, राइट करके गए हैं। प्रोज की बात करें तो अच्छी खासी वॉल्यूम है कॉल की बाइंग में और पुट की राइटिंग में, मतलब ये भी बुलिश है, ये भी बुलिश है। तो मार्केट के दो बड़े हाथी बुलिश साइड है, प्रोज एंड FIs आज की जो कार्रवाई हुई है। बाकी नेट बेसिस पे हम यहाँ पे आके चेक करते हैं। ये जो इंडेक्स फ्यूचर का खांचा है, जो बक्सा है, उससे पूरी तेज़ी निकल निकल के टपक रही है। FI के जो लॉन्ग है वो इंडेक्स फ्यूचर में बढ़ते जा रहे हैं, 49, 54, 64। तो ये जो है तेज़ी। कॉल की तरफ आते हैं तो FI के जो डेटा एक्सपायर हुआ उसके बाद still there are 98,000 contract on long side और क्लाइंट के 1,05,000 कॉन्ट्रैक्ट राइट करके बैठे हुए। तो यहाँ भी भैया है डेटा तेज़ी का, ठीक है, क्योंकि जो थोड़े वो तो मंदी में थे वो भी यार नेट बेसिस में तेज़ी में आ गए प्रोज। तो यहाँ भी तेज़ी इंडेक्स फ्यूचर, कॉल की साइड भी बिल्कुल तेज़ी, बहुत बढ़िया। पुट साइड क्लाइंट बिल्कुल कम होता जा रहा है, FI भी कम होते जा रहे हैं, तो यहाँ से भी निकल के आ रही है तेज़ी सुपर डुपर। नीचे की तरफ आते हैं तो ये 2 लाख प्लस कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं स्टॉक फ्यूचर में FIs के, यहाँ से भी निकल के आती है तेज़ी सुपर डुपर। तो कुल मिला के तेज डेटा है, बिल्कुल बिंदास तेज़ी की साइड का डेटा है। अब ये तेज़ी आपको किस लेवल के ऊपर प्ले करनी है, ये है मेन एक चिंता का मतलब सोचने का विषय। तो NIFTY का लेवल है दोस्तों वो 17,380, इसको अगर Nifty होल्ड करता है, उसके ऊपर 15-20 मिनट ट्रेड करता है, आपको बाई साइड की पोजीशन लेनी है। आपके ऊपर के टारगेट 17,430, 17,500, 17,540। वैसे तो लेवल 430, 465, 500, 530, 40 ये निकल के आते हैं, बट प्ले करना है 17,380 के ऊपर। सिमिलरली BANKNIFTY आपका 35,550 को होल्ड करता है, 35,550 को होल्ड करता है। आपको BANKNIFTY में भी बाई करना है। आपके ऊपर के टारगेट हैं 35,800, 36,000, then 36,200। ये आपको नेक्स्ट वीक में देखने को मिल सकते हैं। ये मंडे के लिए ये डेटा एनालिसिस का वीडियो है। तो उन दो लेवल को जो मैंने Nifty BANKNIFTY के बताए हैं, अगर मार्केट होल्ड करता है तो ही आपको बाइंग साइड की पोजीशन बनानी है, अन्यथा इस डेटा को भूल जाना कि ये हमको दिखाई गई है गाजर, ठीक है, लॉलीपॉप दिखाई, हमको बुलाया और फिर मारी लात। तो ये जो लेवल है इनके ऊपर मार्केट सस्टेन हो तो ही बाई करिएगा, नहीं तो हाथ में मिलेगा क्या, तंबूरा। ठीक है, चलिए, thank you very much.